नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SUNNICE NEWS में। मैं आपके साथ विशाल। देश भर में कोरोना वायरस की तीसरी लहर यानी ओमिक्रॉन को लेकर चिंताएं बढ़ी हुई है। इस बीच एक्सपर्ट्स और डॉक्टर्स के मुताबिक आने वाले दिनों में बड़े बुजुर्गों के साथ इस वेरिएंट का असर बच्चों में और कम उम्र में देखा जा सकता है। इसको ध्यान में रखते हुए अब 15 साल से 18 साल के किशोरों के लिए भी वैक्सीनेशन शुरू कर दी गई है, जिसके तहत करीब 12 लाख बच्चों के CoWIN ऐप पर रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं। टीकाकरण स्कूलों की सलाह से अस्पतालों और स्वास्थ्य केंद्रों में आयोजित किया जा रहा है। टीकाकरण केंद्रों के रूप में भी बड़ी संख्या में स्कूलों और दूसरे संस्थानों का इस्तेमाल किया जाएगा। दूर दराज या जहां इंटरनेट की सुविधा नहीं है, वहां के किशोर सीधे टीका केंद्र जाकर रजिस्ट्रेशन कर खुद को वैक्सीनेट करवा सकते हैं। आपको बता दें कि बीते 25 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद ऐलान किया था कि 15 से 18 आयु वर्ग के लिए टीकाकरण 3 जनवरी से शुरू किया जाएगा। इतना ही नहीं, घोषणा की थी कि हेल्थ वर्कर्स, फ्रंटलाइन वर्कर्स और अन्य बीमारियों से ग्रसित वरिष्ठ नागरिकों को प्रिकॉशन डोज की शुरुआत 10 जनवरी से की जाएगी। वैक्सीन की कमी को लेकर बीते साल देखा गया कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार के बीच में लगातार खींचतान बनी रही थी। इसी को ध्यान में रखते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्य को वैक्सीन डोज की जानकारी CoWIN ऐप पर साझा करने की सलाह दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से CoWIN पोर्टल का उपयोग करते हुए जिला स्तर पर लाभार्थियों के आधार पर वैक्सीन की आवश्यक डोज की जानकारी दी जाए। साथ ही पहले से तय टीकाकरण केंद्रों को कोवैक्सीन के वितरण की योजना बनाने को भी कहा गया है। मंत्रालय के मुताबिक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पास मौजूदा हाल में 19.81 करोड़ डोजें हैं। हालांकि इतनी तैयारी के बाद भी डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स का कहना है कि कोरोना वायरस के वेरिएंट से बचाव के लिए ज़रूरी है कि सभी लोग कोरोना के नियमों का पालन करें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें और मास्क अनिवार्य रूप से पहनें। फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो तुरंत लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसके अलावा अगर आपने SUNNICE NEWS को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत सब्सक्राइब कर शेयर करें। धन्यवाद।